दोस्तो आज हम शर्ब लिष्ट के बारे में पढ़ेंगे दोस्तो आज हम शर्ब लिष्ट के बारे में पढ़ेंगे शर्ब लिष्ट हमें ओप्शल केटलॉग देता है यानि कि ये शर्ब लिष्ट किसके पास होता है ये चैनल लिश्ट लेबरेजी सिटाफ या लेबरेजी इनके पास होता है ये आम लोगों के पास पब्लिक के पास नहीं होता है क्योंकि security purpose की वज़े से इनको पब्लिक से दूर इस चैनल लिश्ट को पब्लिक से दूर रखा जाता है ठीक ये आप याद रखना ये हमें history of each book देता है यादि कि यहां पर हमें history of each book मिलती है each book की history हमें यहां पर मिलती है ये कब विड्रा हुई ये book विड्रा कब हुई इसकी bibliographic details के बारे में हमें चल चल जाता है यहां पर each item में हम एक card रखते हैं एक card रखते हैं यानि कि यह कि कि प्रिंसिपल के बैस है वन ताइटल वन काड के principle पर यह बेस है, यानि कि each item यहां पर each item given एक item को एक ही card दिया जाता है और यह किस principle के पर यह बेस है one title, one card के principle पर यह बेस है, ठीक shelf list arranger by call number, यहां पर shelf list अरेंज किया जाता है वो call number की बुनियाद पर अरेंज किया जाता है, और इनको इस shelf list card को परलर रखा जाता है book arrangement के साथ यहां पर जो shelf list होता है यह call number की बुनियाद पर अरेंज किया जाता है, और इनको परलर रखा जाता है book arrangement के साथ, ठीक यह हमें bibliographic details भी देता है book up lost हुई, इसकी detail भी देता है, book up withdraw हुई उसकी detail भी देता है, book up replace हुई उसकी detail भी देता है, gift के बारे में भी detail देता है, कि किसने लेबरी को गिप्ट दिया, कितने बुक्स दिये, उसके बारे में भी डिटेल रखता है, लेकिन ये एडिट एंट्री के बारे में डिटेल नहीं रखता है, ये इन चीजों के बारे में डिटेल रखता है, लेकिन एडिट एंट्री के इसमें एडिट एंट्री की डिट नहीं होती है ठीक पिर हमारे पास यहां पर आ जाता है केटलोग लिष्ट केटलोग लिष्ट जैसा है कि हम जानते हैं कि शल्ब लिष्ट किसके लिए ऑप्शल्स के लिए है केटलोग लिष्ट पॉब्लिक के लिए बनाया गया ताकि पॉब्लिक इस लिष्ट को एक्सेस कर इस लिष्ट तक पुह जाए ठीक और यहां पर यह उपन प्लेस पर रखा जाता है ताज कि पॉब्लिक जब इस लिष्ट को देख पाए तो उसे पता चल जाए कि मेरा रिक्वाइड मिटीरियल क्या इस लेबरी में मौझूद है यहां पर डॉकिमेंट को लोकेड किया जाता है according to class number class number की बुनियाद पर यहां कि अगर अगर आप catalog card में देख रहेंगे वहां पर हम call number देते हैं और action number देते हैं उसकी बुनियाद पर हम catalog उसकी बुनियाद पर हम document को locate करते हैं यहां पर अगर हमारे पास group of x बहुत सारे volumes एक copy के एक पर यहां पर अगर हमने है के फोल्म उसका है यहां पर अगर हम जदेते हैं लेकिन हम क है उसके जानी किःमर सरह एक घ्र दशकिलिया penalty हुआ हुआ है यह में फूल यिटेयल देता है इंप है particular डवे हैं में फूल डिटेज 콜 पर इंतरील कीन के बारे में हमें फूल के संभिव do कंशे क्रश टिव लिष्ट य मुदिक्ष कर्षा हैं। और यहां पर main card entries और edit entries दिखाई जाती है इस card में इस card में main card entries और edit entries को दिखाया जाता है जब कि हमने shelf list में पड़ा था कि वहां पर bibliographic details दी जाती है किसी भी document या book की यह book कब lost हुई अगर lost हुई तो कब lost हुई अगर विड्रा हुई तो कफ विड्रा हुई उस के बारे में यह shelf list detail देता था वहां पर edit entries के बारे में नहीं लिखा जाता है लेकिन यहां पर main entries के बारे में catalog list में main entries के बारे में भी लिखा जाता है और edit entries के बारे में भी लिखा जाता है ठीक मुझे इमीद हैं कि आपको ये छोटा से वीरू मेरा पसंद आ गया होगा